Smart Naukri में आप सभी का स्वागत है। मैं Awnish kr. दोस्तों, राजस्थान से एक बहुत ही दुखद न्यूज सामने आई है। आप सभी को बता दूं, राजस्थान गवर्नमेंट टेंथ बोर्ड का एग्जाम ले रही है और आप सभी को बता दूं कि एक स्टूडेंट्स एग्जाम देने आई थी और अचानक पता चला कि उसका रिपोर्ट पॉजिटिव है। पूरा मामला क्या है आप सभी को बता दूं, 30 जून यानी मंगलवार को 17 वर्षीय स्टूडेंट्स एग्जाम देने आई थी। दो दिन पहले उस स्टूडेंट्स का सैंपल टेस्टिंग के लिए भेजा गया था और अचानक एग्जाम सेंटर पे स्वास्थ्यकर्मी की टीम पहुंचती है और ये बताती है कि इस स्टूडेंट्स को टेस्ट जो आया है पॉजिटिव आया है। इस बात को सुनते हुए पूरा हड़कंप मच गया। मैंने कल यानी 29 जून को अपना वीडियो बनाया था इस एग्जाम को लेकर और सवाल सरकार से सवाल भी पूछा था कि ये एग्जाम नहीं होना चाहिए, इसका जो रिजल्ट होगा परिणाम बहुत खतरनाक होगा। और जस्ट एक दिन बाद आप सभी के सामने है इसका परिणाम। सभी को दिए होम QUARANTINE का आदेश। मिली जानकारी के अनुसार इस सूचना के बाद परीक्षा केंद्र पर मौजूद सभी लोगों को जिला चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग ने होम QUARANTINE रहने का निर्देश दिया है। साथ ही जो छात्रा पॉजिटिव मिली है वह निजी स्कूल प्रियदर्शनी की छात्रा, ऐसे में स्कूल प्रशासन को भी अलर्ट किया गया है। परीक्षा केंद्र स्कूल प्रभारी रश्मि अग्रवाल के मुताबिक जिस एग्जाम रूम छात्रा पॉजिटिव मिली उसमें 12 स्टूडेंट्स मौजूद थे। और जानकारी के लिए बता दूं कि उस एग्जाम सेंटर पे टोटल 357 स्टूडेंट्स थे और उसमें 25 शिक्षाकर्मी, 15 का अतिरिक्त स्टाफ भी मौजूद थे। उन सभी का सैंपल लिया जाएगा। इस सिचुएशन में एग्जाम लेना बहुत ज्यादा खतरनाक है। एक स्टूडेंट्स का ही लाइफ का सवाल नहीं है, उस स्टूडेंट्स के फैमिली भी खतरे में पड़ सकती है और गवर्नमेंट जबरदस्ती से एग्जाम ले रही है। देखिए क्या परिणाम निकल कर आ गया। सरकार, फिर से मैं बोल रहा हूं कि जो भी नीट और JEE-MAINS के स्टूडेंट्स हैं वो सभी इंतजार कर रहे हैं और नहीं चाहते एग्जाम देना। सरकार से मैं एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि उन सभी एग्जाम्स को पोस्टपोन कर दिया जाए और अगला डेट तक टाल दिया जाए। आप हमारे साथ बने रहें, हम सभी आपके फेवर में हैं। इस सिचुएशन में एग्जाम नहीं हो सकते और सरकार से लगातार हम सभी मांग कर रहे हैं, आप भी, आप सभी भी मांग कर रहे हैं। जल्द ही फैसला मिल जाएगा आप सभी को। मिलते हैं अगले वीडियो में। सब्सक्राइब करके रखें, लेटेस्ट अपडेट्स आप सभी को मिलता जाएगा। Thanks for watching video.